Good morning students. Today we will discuss about the size of industries. यानी कि जो उद्योग होते हैं उनका आकार क्या होता है। उद्योगों का जो आकार है वो बहुत सारी चीज़ों पर निर्भर करता है, जैसे कि कैपिटल इन्वेस्टेड, यानी कि उद्योगों में जो पूंजी लगाई गई है वो कितनी है, उसमें आ, आ, काम करने वाले वर्कर कितने हैं, उसके बाद जो प्रोडक्शन का वॉल्यूम होता है वो क्या होता है। ये सारी चीज़ें हमारी इंडस्ट्री को स्मॉल स्मॉल स्केल इंडस्ट्री और लार्ज स्केल इंडस्ट्री में डिवाइड करते हैं। कॉटेज और household industry are a type of small scale industry, यानी कि जो कुटीर उद्योग होते हैं वो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री के उदाहरण होते हैं। यहाँ पर जो भी मैन्युफैक्चरिंग का और प्रोडक्शन का जो वर्क रहता है वो हाथों से किया जाता है, जैसे कि बास्केट बनाना, पोट्री बनाना और दूसरे हैंडक्राफ्ट जो वर्क होते हैं ये कॉटेज इंडस्ट्री के उदाहरण होते हैं। स्मॉल स्केल इंडस्ट्री में जो कम अमाउंट है उसका यूज़ किया जाता है, टेक्नोलॉजी का यूज़ कम होता है। जबकि अगर बात करें लार्ज स्केल इंडस्ट्री की तो यहाँ पर produce large volume of product, यानी कि जो उत्पाद बनाया जाता है उसका वॉल्यूम ज़्यादा होता है, इन्वेस्टमेंट ऑफ कैपिटल हायर होता है और टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाता है वो सुपीरियर होता है। इस तरह के जो उद्योग होते हैं वो लार्ज स्केल इंडस्ट्री में आते हैं। अगर उदाहरण की बात करें तो automobiles and heavy machinery is the example of large scale industry. अब हम बात करते हैं ओनरशिप की, यानी कि स्वामित्व। अब हमारी इंडस्ट्री को हमने स्वामित्व के आधार पर बहुत सारे भागों में विभाजित किया है, जैसे कि private sector industry, public sector industry, joint sector industry और कोऑपरेटिव्स इंडस्ट्री। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं प्राइवेट सेक्टर इंडस्ट्री पे। ये क्या होती हैं? इस तरह के जो उद्योग होते हैं उन्हें निजी क्षेत्र के उद्योग कहा जाता है और इनको ऑपरेटेड ऑपरेट किया जाता है इंडिविजुअल और ग्रुप ऑफ पीपल, यानी कि इसमें या तो एक बंदा होता है या बहुत सारे लोग होते हैं जो इंडस्ट्री को आगे बढ़ाते हैं। जो प्राइवेट सेक्टर की इंडस्ट्रीज इंडस्ट्रीज़ होती हैं उनका एक ही मोटिव होता है, ज़्यादा से ज़्यादा खुद को आ, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा खुद को बेनिफिट पहुंचाना।